नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, अगर आप भी H P L T TET, L T commission या फिर PGT hindi commission की तैयारियाँ कर रहे हैं और इसके साथ ही साथ यूजीसी नेट की तैयारियाँ कर रहे हैं तो आप बिल्कुल सही प्लेटफॉर्म पर हैं, क्योंकि Hindi Sahitya Warta परिवार आपके लिए ये सभी एग्जाम्स की तैयारियाँ समय-समय पर करवाती रहते हैं। तो आज की जो ये वीडियो है दोस्तों, इसको शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आप भी lt commission या PGT कमीशन की तैयारियाँ कर रहे हैं तो हमारा जो नया बैच है वो 1 जनवरी 2023 से शुरू होने जा रहा है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपने भी उस बैच में एनरोल होना है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर और स्क्रीन पर जो आपको नंबर दिख रहा है इस पर व्हाट्सएप करके आप हमसे जुड़ सकते हैं और अपनी तैयारियों को आप एक नया मोड़ दे सकते हैं। तो अब अगर हम बात करें आज के इस लेक्चर की, तो आज के इस लेक्चर में हमने पत्र लेखन देखिए यहाँ पर लिखा है और इसमें जितने भी टॉपिक्स आपको दिख रहे हैं, चाहे वो प्रारूपण है, चाहे टिप्पण है, पल्लवन है, अनुस्मारक, प्रेस विज्ञप्ति, प्रतिवेदन, रिपोर्ता, रिपोर्ताज वगैरह जो भी चीज़ें हैं, देखिए ये सारी चीज़ें क्या रहती हैं lt commission में। आप देखते हैं कि यहाँ से 2 या 3 प्रश्न आपको बार-बार पूछे जाते हैं, चाहे वो अनुवाद विज्ञान से हो। तो आज का जो ये वीडियो है इसमें हमने लगभग 15-16 क्वेश्चंस रखे हैं जो इन्हीं टॉपिक्स से रिलेटेड हैं और इन 15-16 क्वेश्चन से हम कुछ और नए प्रश्न भी जानने की कोशिश करेंगे। तो मैं समझता हूं कि ये वाला जो लेक्चर है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होने वाला है। तो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को और देखते हैं हमारे आज के पहले प्रश्न को। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है देखिए, कार्यालय ज्ञापन में विषय वस्तु किस वाच्य में लिखी जाती है। तो सिंपल सा प्रश्न है यहाँ पर, वैसे सिंपल नहीं है, थोड़ा सा मुश्किल भी आपके लिए हो सकता है देखना, क्योंकि कार्यालय ज्ञापन या जो कार्यालय हिंदी वगैरह है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये कर्मवाच्य में लिखे जाते हैं, इस चीज़ को आपने ध्यान रख लेना है। और इस तरीके के प्रश्न आपको lt commission में हमेशा पूछे जाते हैं और अक्सर स्टूडेंट परेशान हो जाते हैं कि ये प्रश्न कहाँ से आते हैं। तो अगर आपने ग्रेजुएशन में देखिए जो प्रयोजन मूलक हिंदी पढ़ी होगी तो उसमें ये सारी चीज़ें आपको कहीं ना कहीं दिख जाती हैं। दूसरा प्रश्न है, कार्यालय आदेश की भाषा किस पुरुष में होती है। तो देखिए एक कार्यालय के अंतर्गत जितने भी आदेश वगैरह जो चीज़ें दी जाती हैं वो किस पुरुष में रहती हैं, उसकी भाषा तो हमेशा अन्य पुरुष में रहती है। आपके पास देखना आपने बहुत सारी चीज़ें और भी देखी होंगी। तो जब भी हम कोई चीज़ करते हैं, चाहे टिप्पण लिखते हैं, प्रारूपण करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो उसमें क्या रहता है आपका अन्य पुरुष में ही वो सारी चीज़ें लिखी जाती हैं। इन प्रश्नों को आप ध्यान में रखिएगा और ये प्रश्न जो है पुराने पेपर में कहीं ना कहीं पूछे गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न आता है, देखिए प्रश्न संख्या 3, प्रधान कार्यालय से कोई सरकारी पत्र, कार्यालय आदेश या ज्ञापन एक साथ अनेक प्रेषितियों को भेजा जाना हो तो उसे क्या कहा जाता है। देखिए एक जो ये बोल रहा है कि पूरा जो आपका प्रधान कार्यालय है उससे ही सारी चीजें आगे प्रेषित की जाती हैं, तो उसे हम परिपत्र कहते हैं। अब देखिए कार्यालय आदेश क्या होता है। ऐसे आदेश जो किसी मंत्रालय, विभाग, कार्यालय के कर्मचारियों को उनसे संबद्ध सूचनाएँ देने के लिए लिखे जाते हैं।
जबकि कार्यालय जो ज्ञापन होता है इसका प्रयोग सामान्यतः अन्य विभागों से पत्र व्यवहार करने के लिए किया जाता है। अगर हम बात करें प्रेस विज्ञप्ति की, तो प्रेस विज्ञप्ति जो है प्राय दो देशों के बीच होने वाले कूटनीतिक संबंध आदि से जुड़े सरकारी निर्णय को जब प्रशासन समाचार पत्रों में प्रकाशित करता है तो उसे ही हम क्या कहते हैं, प्रेस विज्ञप्ति कहते हैं। तो यहां से आपकी ये तीनों चीजें क्लियर हो गई होंगी, कार्यालय आदेश, प्रेस विज्ञप्ति और कार्यालय ज्ञापन क्या रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर जो अगला प्रश्न है देखिए, किसी कार्यालय को पूर्व में भेजे गए पत्र के संदर्भ में प्रत्युत्तर न पाने पर उत्तर पाने के लिए जो पत्र भेजा जाता है उसे क्या कहते हैं। तो यहां पर ये सारी चीजें आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ आ रही होंगी कि क्या-क्या चीजें रहती हैं। एंड इसका जो सही आंसर है देखिए ये है अनुस्मारक। मान लीजिए मान एक ऑफिस से किसी दूसरे ऑफिस के लिए पत्र भेजा जाना है तो उसका उत्तर आपको नहीं मिला है तो बाद में आपने उसको एक रिमाइंडर करवाया, उसी को ही हम क्या कहते हैं, अनुस्मारक कहते हैं। और इसके बारे में अगर आप डिटेल्ड वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि एक एक टॉपिक पर जो है एक वीडियो बनाया जाए तो हम आपके लिए वो भी उसके बाद धीरे धीरे एक एक करके लाते रहेंगे। बस आप आपके कमेंट से ही हमें पता चल जाएगा कि कितने लोग चाहते हैं। किस पत्र का मामला सामान्य व गोपनीय होता है, तो ये होते हैं द्रुतगामी पत्र। तो द्रुतगामी पत्र ये एक तार की किस्म का होता है, देखना, जैसे हम कहते हैं ना कि तार भेजना, तो यही चीज रहता है। ये सबसे ज्यादा इसमें क्या होती है, गोपनीयता रहती है। मान लीजिए जैसे कोई आपके सीक्रेट जो काम रहते हैं वो सारे के सारे किस पत्र में भेजे जाते हैं, द्रुतगामी पत्र में भेजे जाते हैं। तो ये चीज भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है आपका कि द्रुतगामी पत्र जो है वो क्या होते हैं। भारतीय सूचना पत्रों गजटों में प्रकाशित होने वाले जो सरकारी नियम, आदेश, अधिकार या नियुक्तियों के विषय में विज्ञप्ति समाचार क्या कहलाते हैं। तो देखिए इन जो भी चीजें रहती हैं उनको हम कहते हैं कि ये क्या रहता है आपका अधिसूचना, जो सूचना पत्रों गजटों में प्रकाशित होते हैं, ठीक है, जो भी सरकारी नियम आदेश। तभी तो आपने देखा होगा कि कोई भी कॉलेज यूनिवर्सिटी अगर कोई नोटिफिकेशन निकालता है तो उसको कहाँ पर वो डालता है, अखबारों गजटों इत्यादि में, तो उसको अधिसूचना हम कहते हैं। अगला प्रश्न है देखिए, प्रारूपण के अन्य नाम क्या हैं। तो यहां से भी आपको प्रश्न पूछा गया है, देखना पुराने पेपर में, प्रारूपण के जितने भी अन्य नाम है देखिए वो सारे के सारे ही यहां पर प्रारूपण के ही नाम हैं। इसके अलावा इसे मसविदा भी कहा जाता है। देखिए मसविदा, ये भी आपने ध्यान रख लेना है। मसौदा लेखन हो गया, आलेखन हो गया, प्रलेखन हो गया और प्रारूपण लेखन, या इसको प्रारूप लेखन भी कहा जाता है। तो ये जो सारी चीजें हैं ये प्रारूपण के ही अन्य नाम रहते हैं, ठीक है। ड्राफ्टिंग होता है, इसका मतलब देखना, ये भी आप याद रखिएगा कि जो भी कार्यालय में कोई ड्राफ्टिंग वगैरह की जाती है उसको ही प्रारूपण कहते हैं। अगला प्रश्न प्रारूपण से ही रखा गया है कि इसके कितने भेद होते हैं। अगर हम भेद नहीं सॉरी भाग कितने होते हैं, तो मोटे तौर पर देखें तो इसके तीन भाग रहते हैं जो आपका प्रारूपण कहलाता है। और प्रारूपण के तीन भाग कौन कौन से हैं देखिए, एक है आपका जो पहला भाग, इसमें रहते हैं प्रारूप के विषय का कथन, कि जो भी आपका विषय है उसका कथन इसमें रहेगा। दूसरे भाग में विषय के समर्थन में उक्तियां रहती हैं और तीसरे भाग में उन उक्तियों के आधार पर निष्कर्ष निकालकर क्या की जाती हैं, सिफारिशें जो है वो प्रस्तुत की जाती हैं। तो ये थे प्रारूपण के संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, इनको आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक बार फिर से प्रारूपण के ही बारे में पूछा गया है कि इसके अंत में जो हस्ताक्षर है उसके ठीक ऊपर स्त्री अगर हस्ताक्षर करता है तो उसके द्वारा क्या लिखा जाता है? तो स्त्री भी भवदीय ही लिखेगी। देखना यहाँ पर बहुत सारे लोग भवदिया कर लेते हैं या विनीता कह कर देते हैं या निवेदिका लिख देते हैं, तो ऐसा नहीं होगा। अगर कोई स्त्री पात्र पात्र नहीं सॉरी स्त्री हस्ताक्षर करता है तो वो भी क्या लिखेगी? भवदीय ही लिखेगी, ना कि भवदिया। इस बात को आपने ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट प्रश्न आता है, संलग्न पत्रों की सूची कहाँ दी जाती है? आपने देखा होगा जब भी कोई पत्र वगैरह निकलता है देखना, तो उसमें लास्ट में आपने देखा होगा कि क्या चीजें रहती हैं कि ये इसकी प्रतियाँ जो है फलाना फलाना आदमी को जो है वो भेजी गई हैं, प्रेषित की गई हैं। तो मतलब प्रारूपण के अंत में जो रहती हैं वहीं पर आपकी संलग्न प्रतियाँ रहती हैं। या फिर कि संलग्न प्रतियों से हम ये भी समझते हैं कि इसमें कौन कौन से सर्टिफिकेट्स वगैरह आपने अटैच किए होते हैं, तो उनको हम कहते हैं संलग्न प्रतियाँ। ये चीज भी आपको ध्यान में रख लेनी, यही संलग्न प्रतियाँ माना जाता है। टिप्पण कितने प्रकार के होते हैं, तो यहाँ से आपको सिंपली याद रख लेना कि टिप्पण क्या होता है, इसके बारे में हमने आगे प्रश्न रखा है, लेकिन यहाँ पर आप देखिएगा कि टिप्पण कितने प्रकार के होते हैं, अभी सिंपली ये प्रश्न बना है। तो टिप्पण जो है वो चार प्रकार के रहते हैं। अब ये चार प्रकार कौन कौन से हैं इनके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। सबसे पहले आता है सामान्य टिप्पण। इसमें जो मामले का इतिहास जानना आवश्यक नहीं होता, जो मामला निपटाया जाता है उस पर सामान्य सा टिप्पण होता है। दूसरा है स्वतः स्पष्ट टिप्पण। इसमें मामले का पूरा इतिहास लिखा जाता है ताकि कोई भी अधिकारी इसे पढ़कर समझ ले और निसंकोच निर्णय दे सके। तीसरा आता है आपका विभागीय टिप्पण। इसमें कई विभागों से संबंध मामले के बारे में जानकारी ली जाती है। और चौथा है आपका नेमी टिप्पण, और इस प्रकार के टिप्पण प्राय छोटे होते हैं और इसका प्रयोग दैनिक कार्यकलाप में होता है। तो यहां से आप समझ गए होंगे कि टिप्पण से हम क्या समझते हैं, मतलब किसी भी चीज के ऊपर अपनी एक राय, एक समझ तैयार करना या जो भी कार्यालय में कोई पत्र वगैरह आता है उस पर कोई टिप्पणी करना, सिंपल सी बात। आगे हम और ज्यादा विस्तार से इसको जानेंगे। प्रारूपण में क्या नहीं होना चाहिए, तो प्रारूपण से देखिए यहां पर बहुत सारे प्रश्न हैं। तो यहां पर पूछा गया है कि ऐसा कौन सी चीज है जो प्रारूपण में नहीं होनी चाहिए। तो जितनी भी ये सारी चीजें हैं देखिए ये प्रारूपण में नहीं होनी चाहिए। इन चारों चीजों को इसका दोष माना जाता है। ना तो उसमें कोई अतिशयोक्ति होनी चाहिए, बिल्कुल स्पाट होना चाहिए, उसमें दृढ़ोक्ति भी नहीं होनी चाहिए, सही संयत भाषा होनी चाहिए, व्यंजना व्यंजना नहीं, इसमें अभिधा होनी चाहिए। अभिधा का मतलब सिंपल सा अर्थ जिसका निकले, साधारण अर्थ, ठीक है। नेक्स्ट आता है देखिए, निम्न में से लेखक किसमें सुझाव भी दे सकता है, ऐसा कौन सा लेखन है जिसमें एक लेखक का सुझाव भी रहता है। तो यह है आपका प्रतिवेदन। प्रतिवेदन शब्द का जो प्रयोग है देखिए ये अंग्रेजी के दो शब्दों रिपोर्ट और जो आपका रिप्रेजेंटेशन है उसके लिए किया जाता है, तो उनको हम प्रतिवेदन कहते हैं। ये बात आपको यहां पर ध्यान में रख लेनी है, कई बार इसका भी पूछा, मतलब रिपोर्ट तैयार करना ही एक चीज क्या है, प्रतिवेदन है। अब मान लीजिए किसी किसी की रिपोर्ट तैयार करनी हो तो उसमें हम अपने सुझाव जो है वो नहीं दे सकते, जो जैसी है वो उसको हम एज it is वैसे ही प्रेजेंट करते हैं।
नेक्स्ट है, भाषण इत्यादि का संक्षिप्त रूप में अनुवाद क्या कहलाता है? तो देखिए, संक्षिप्त से ही हमें इस प्रश्न को याद रख लेना था कि संक्षिप्त क्या होता है, सार अनुवाद करना, मतलब पूरा का पूरा जो भाषण दे दिया उसमें क्या रहता है आपका, उसको संक्षिप्त करना है तो सार अनुवाद होगा। हालांकि भाषण में जो अनुवाद रहता है, देखना भाषण का अगर हम अनुवाद करेंगे एकदम से तो उसको हम क्या कहते हैं, आशु अनुवाद कहते हैं, जो अनुवादक होता है उस वक्त। लेकिन यहां पर है भाषण इत्यादि का संक्षिप्त अनुवाद करना, तो वो होगा आपका सारा अनुवाद। ये बहुत ही समझने वाली बात है, देखना इसको याद रखिएगा। संक्षिप्त मत जिसमें किसी विचाराधीन मामले या प्रकरण के संबंध में नियमों आदि की जानकारी होती है वो क्या कहलाता है? तो यही आपका टिप्पण। तो यहां पर आपको ध्यान रख लेना है कि एक बहुत ही संक्षिप्तता के साथ अपना मत प्रस्तुत करना है। कोई भी आपका पत्र वगैरह सरकारी कार्यालय में आता है तो उस पर कोई विचाराधीन मामला है, है ना, उसके संबंध में नियमों इत्यादि की जानकारी जो प्रदान की जाती है वही क्या कहलाता है, आपका टिप्पण कहलाता है। तो I hope कि आपको टिप्पण के बारे में मोटे मोटे तौर पर जानकारी उपलब्ध हो गई होगी। इसके साथ ही साथ हमारा आज का आखिरी प्रश्न जो है, देखिए ये अनुवाद से हमने देखा है, रखा है। अनुवाद शब्द मूलतः किस भाषा का शब्द है? तो ये आपका जो शब्द है देखिए ये संस्कृत भाषा का शब्द है। तो अनुवाद से आपको कई बार ऐसा भी प्रश्न पूछा जाता है देखना कि अनुवाद जो जिस भाषा से होता है उसको क्या कहते हैं और जिस भाषा में होता है उसको क्या कहते हैं। तो स्रोत भाषा से होता है लक्ष्य भाषा में, ठीक है। तो ये बात भी आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है और अनुवादक को किन किन भाषाओं की नॉलेज भी होनी चाहिए, ये भी जरूरी है। तो ये था आज के 15-16 क्वेश्चन। तो अगर आपको ये प्रयास अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। शुक्रिया, जय हिंद।